हाई फ्रेंड्स आपके साथ मैं शेयर करूंगी ग्लोइंग स्किन आप कैसे होम रेमेडी की साथ बना के आप यूज करके आपना स्किन को ग्लोइंग बनाने में हिल्प करेगी दोस्तो आप इसको घर में बनाना है और घर की रेमेडी से बनाना है दोस्तो सारी की सारी और तर्मरी पाउडर जो होती है हमारी स्कीन में जिद्दी से जिद्दी दाग धबा दूर करने में हेल्प करेगी और साथ यगे पर थोड़ा सा ग्ली सरीन एड़ करूंगी दोस्तो ग्ली सरीन जो होती है हमारी स्कीन को ग्लोईिंग बनाने में बहुत अच्छा फाइदमान है ये ग्ली सरीन आपको कोई भी दुखान में करूंगी गुलाब जल गुलब जल हमारी स्किन को सॉप्ट बनाने हेल्प करता है संटेन, ब्लैक हेट्स, ब्लैक स्पॉट से आपको रिमूट करने में बहुत ही अच्छा हेल्प करती है दोस्तो, इन सारी इंग्रेडियन्स को अच्छे से मिक्स करके आपको हफते में 4-5 बार लगाना है दोस्तो, अच्छे से अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आपको जितना कोशिश किजिए बार बार लगाने में आप इसको लगाने में कोई भी आपको साइड एफेक्ट नहीं मिलेगा बलकि अच्छा से अच्छा रिजल्ट मिलेगा दोस्तो आपके स्कीन की उपर, बस ऐसे एपलाई करना है देखिए ये पेस्ट की तरह बन गया आप ऐसा ही बनाना है आपको ऐसे बना के आपकी पूरी स्कीन की उपर इसको लगाना है और रफ करना है दोस्तो मसच कर कीजिए पांच मिनिट मसच कीजिए 20 मिनिट या 30 मिनिट रख के इसको धो दीजिए धो देने की बात कैसा दिखता है देखते है चलिए हाई फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं यह सहथ पर जो यूज किया ग्लोइंग बनाने में जो पेस्ट आप की सामने यूज किया दोस्तो आप देख सकते हैं!? कितना अच्छा डिफेरेंट लग रहा है ग्लोवी लग रहा है दोस्तो आप दोस्तो आपके स्कीजिए और एपलाई करके